नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल एजुकेशन के अटिसिक्स में और आज हम बताने वाले हैं कि अभी अभी एनाउंसमेंट हुआ है यानि कि 11 जुलाई को एक नोटिफिकेशन आया है रेलवे के ओफीसियल वेब साइट पे जैसा कि आप आउनलोड करके पूरा इसे पढ़ ले तो चलिए देखते हैं इस वेब साइट पे कैसा है वह ओफीसियल एनाउंसमेंट उससे पहले अगर जिन बचों ने अभी तक हमारे चानल को सब्सक्राइब ना किया हो वह प्लीज सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें शेयर किजिएगा अपने दोस्तों में ताकि उनको भी इसका नोटिफिकेशन जा सके ठीक है तो चलिए देखते हैं क्या है वो नोटिफिकेशन चलिए देखिए यह आपको वेब साइट पहले दिखा दू मैं यह देखिए यह वेब साइट इसका वेब साइट का नाम है rrb.bpl. .nic.in जी हाँ यह यह रेलवे का भुपाल का एक ओफिसियल वेब साइट है और उसके वेब साइट पे यह एनाॉंसमेंट किया गया है कि 11 साथ जुलाई को यहाँ पर यह लिंक देख रहे हैं आप ALP टेक्निशन पोस्ट के लिए यहाँ पर एक नोटिस दिया गया है जो कि इक्जाम से रिलेटेड है तो जिन बच्चों ने ALP और टेक्निशन का एक्जामनिशन फॉर्म भरा है वो बच्चे इसको जुरूर पढ़ें तो देखे मैं जैसे इस पर क्लिक करता हूं यह एक पेस्ट खुलता है यहाँ पे और इस बताया जा रहा है कि फर्स स्टेश मोक टेस्ट के लिंक भी डाल दी जाएगी यहाँ पे तो आप सभी 26 जुलाई को यहाँ पे मोक टेस्ट भी दे सकेंगे ठीक है और दूसरी चीज़ बताई जा रही है कि जो एक्जामनेशन सीटी डेट सेशन यह भी होगा 26 जुलाई को आपको बताया जाएगा यानि कि और ठीक है उसकी भी लिंक दे दी जाएगी वेबसाइट पे और साथ ही साथ यहाँ पे डियूरीशन बताएगा है एक्जामनेशन का 60 मिनट जी हां 60 मिनट है और जो पी डेवलू डी केंडिडेट होंगे उनको 80 मिनट टाइम दिया जाएगा और यह 75 नंबर का एक्जाम होगा जो की आपका LP टेक्निशन और लोको पाइलट का एक्जाम है ठीक है और टाइप अफ एक्जाम जो यहां बता रहा है मल्टी च्वाइस कोश्चन यानि की कैसे कोश्चन होंगे की सपोज मालनों कोश्चन एक है उसका आंसर पांच होंगे और उसी कोश्चन के आप्शन में आपको बताया जाएगा कि दोनों सही है सपोज मालनों तो आंसर क्या होगा A and B are correct या फिर A and B are C and also correct ठीक है तो ऐसे multiple choice के option रहेंगे आपके कोश्चन में तो यह जड़ा ध्यान दीजिएगा ठीक है negative marking one third का रखा गया है ठीक है तो यह इतना information दिया गया है इस board द्वारा त इस site का नाम मैंने आपको बता दिया है कि rrb.bpl.nic.in पे जाके आप इसे देख सकते हैं और group D का जैसा कि बताया जा रहा है कि अभी इसका कोई announcement नहीं दिया है ठीक है जैसे इसका link आता है मैं आपको सबसे पहले update करूँगा तो चलिए आज के लिए इतना ही था और हमारे स साथ इस channel को subscribe कर लिजेगा और दोस्तों को share कर दीजेगा बस इतना है जब तक के लिए धन्यवाद मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में